नमस्कार, आप देख रहे हैं Public Vaani. मेरा नाम है अभिषेक। छठ बिहार का सबसे प्रमुख पर्व है। छठ के मौके पर बिहारी देश भर में कहीं भी रहें वो बिहार ज़रूर वापस आते हैं और इस मौके पर इस बार बिहार आने वाले यात्रियों को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। खास करके उन लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है जो फ़्लाइट के माध्यम से आ रहे हैं। फ़्लाइट के माध्यम से बिहार आने वाले लोगों को काफ़ी ज़्यादा रुपया देना पड़ रहा है इस बार, जबकि सरकार द्वारा, रेलवे के द्वारा जो है Special ट्रेनें चलाई गई हैं बिहार आने के लिए। इसके बाद भी यात्रियों को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, जो लोग भी बिहार वापस आ रहे हैं छठ महापर्व को लेकर। इस बार लगभग दो साल के बाद बिहारी जो हैं छठ पर्व में शामिल होने के लिए बिहार आ रहे हैं, क्योंकि पिछले दो साल से कोरोना महामारी के चलते छठ पर्व उस तरीके से नहीं हो पाया था। तो इस बार चाहे लोग कहीं भी रहें, वो इस बार बिहार वापस आ रहे हैं और इस मौके पर उन्हें दिक्कतों का सामना भी करना पड़ रहा है और इसका जो है प्राइवेट एयरलाइंस जो है, कंपनियां जो हैं, इस मौके का खूब फ़ायदा उठा रही है। विस्तार से जानते हैं इस खबर को। कोरोना संक्रमण के दो साल बाद देश प्रदेश में रहने वाले लोग भारी तादाद में छठ मनाने गांव आ रहे हैं। दिल्ली से पटना आने वाले सभी फ्लाइट 29 अक्टूबर यानी खरना के दिन फुल है। Airlines कंपनियों ने मौके का फायदा उठाते हुए दिल्ली पटना के बीच किराया में बेतहाशा बढ़ोतरी कर दी है। दिल्ली से पटना का किराया 29 अक्टूबर को सोलह हज़ार चार सौ तीस रुपये तक का हो गया है। आम दिनों में 6000 के आसपास रहता है। वहीं 29 अक्टूबर को ही दुबई से दिल्ली का किराया ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये है। दिल्ली से पटना का नॉन स्टॉप फ्लाइंग आवर केवल डेढ़ घंटे का है, जबकि दुबई से दिल्ली का पौने चार घंटे का। दरअसल खाड़ी देशों में पटना समेत बिहार के लोग भारी तादाद में काम करते हैं। किराया की बढ़ोतरी की वजह से घरेलू विमान के किराए में फ्लाइंग ओवर पर जो न्यूनतम और अधिकतम की कैपिंग थी उसे खत्म कर दिया है। मुंबई से पटना के विमान किराया का भी यही हाल है। 29 अक्टूबर को मुंबई से पटना का किराया करीब चौदह हज़ार हो गया है, जबकि उसी दिन मुंबई का किराया करीब बारह हज़ार है। मुंबई से पटना का नॉन स्टॉप हवाई सफ़र करीब ढाई घंटे का है, जबकि दुबई से मुंबई का सवा तीन घंटे का है। 31 अक्टूबर को चार दिनों के महापर्व का समापन हो जाएगा। उस दिन काफ़ी संख्या में लोग लौटेंगे। उस दिन भी विमान का किराया बढ़ा हुआ है। 31 को पटना से दिल्ली का किराया सत्रह हज़ार तीन सौ बेरासी रुपये तक का हो गया है, जबकि दिल्ली से दुबई का ग्यारह हज़ार तीन सौ बेरासी रुपये है। वहीं 31 को पटना से मुंबई का किराया सोलह हज़ार आठ सौ सत्तावन रुपये है। उसी दिन मुंबई से दुबई का एयरफेयर ग्यारह हज़ार नौ सौ पचासी रुपये है। Chhath Puja के मौके पर बिहार आने वालों के लिए रेलवे ने 124 पूजा Special ट्रेनें चलाएंगी। पूजा Special ट्रेनें कल से चलेंगी। दिल्ली, अमृतसर, फिरोजपुर कैंट, रानी कमलापति, जबलपुर, रांची, अहमदाबाद, नांदेड़, इंदौर सहित कई शहरों से बिहार आने और वापस जाने में राहत मिलेगी। पूर्व मध्य रेलवे के सीपीआरओ वीरेंद्र कुमार के अनुसार कुल 124 पूजा Special ट्रेनों को चलाया जा रहा है। इसकी शुरुआत 26 अक्टूबर से हो जाएगी। Special ट्रेनें चलाने के लिए सीएम नीतीश कुमार ने मुख्य सचिव को रेलवे अफसरों से बात करने के लिए कहा था। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद ने रेल मंत्री को पत्र लिखा था।